Hello Friends, आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस youtube channel में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग science questions के पार्ट 18 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कम्प्लीटली एंड तक देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत बहुत ही Important questions को मैं लेकर आया हूं, तो आप कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आपने बाकी के पार्ट्स को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, आप वहां से देख लीजिएगा, सारी प्लेलिस्ट की मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने 241 से है, जो कि इस प्रकार है कि जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षण के लिए नियंत्रण कौन उत्तरदायी होता है, यानी कि जीव कोशिकाएं जो होते हैं उनमें अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण के लिए कौन उत्तरदायी होता है, तो यह आता है डीएनए। ठीक है, डीएनए के बारे में आप जानते हैं, डीएनए का जो फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, अब यहाँ से आपको ये जानना होगा कि जो डीएनए होता है वो कहाँ पर उपस्थित होता है, तो ये केंद्रक में जो उपस्थित होता है जो डीएनए होता है वो हमें क्या करता है कि ये अनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ले जाने में कार्य करता है। ठीक है, जो कि ये बहुत अच्छा प्रश्न है, तो ध्यान में रखिएगा। और देखिए अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि टेफ्लॉन किसका बहुलक होता है। ठीक है, बहुलक का मतलब पॉलीमर होता है, तो टेफ्लॉन किसका बहुलक होता है, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर होगा आपका टेट्राफ्लोरोएथिलीन का ये बहुलक होता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन। देखिए इसे पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और ये देखिए मानव निर्मित बहुलक होता है, यानी कि ये जो पॉलीमर है वो हमें ये यानी कि मानव के द्वारा ये बनाया गया है। ठीक है, और देखिए यहाँ से आपको ये भी जानना होगा कि देखिए इसका जो प्रयोग होता है वो नॉन स्टिकी बर्तनों को बनाने में किया जाता है। नॉन स्टिकी कहने का मतलब कि उसमें न चिपकने वाले जो बर्तन होते हैं उसमें खाना को न चिपकता है, उसको हम लोग बनाने में इस या टेफ्लॉन का प्रयोग करते हैं। दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। और अगर आप चाहते हैं कि बाकी के साइंस के पार्ट भी आपको पीडीएफ मिल जाए एक साथ एक जगह, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दे रखा है, तो आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम लाते हैं डेली न्यू वीडियोस जो सीधे सीधे आपके एग्जाम से रिलेटेड होती है। तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में नोटिफिकेशन बेल को जरूर ध्यान से ऑन रखिएगा, ताकि हमारे द्वारा डाली गई लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं अगला प्रश्न। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हमारा ये है कि बेकेलाइट का निर्माण, ठीक है, बेकेलाइट का निर्माण होता है किससे होता है, यानी कि बेकेलाइट का निर्माण किससे होता है। देखिए फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड के ये संयोग से बनता है। ठीक है, फिनेल फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड के ये संयोग से बनता है। अब बात करते हैं कि इसकी खोज कब हुई थी। देखिए इसकी खोज जो हुई थी 1907 से 1909, खोज नहीं कह सकते, इसको बनाया गया, पहली बार कब बनाया गया था, तो 1907 से 1909 के बीच ये बनाया गया था। अब बात आती है कि किसके द्वारा बनाया गया था, तो लियो बैक बैकलैंड नामक जो वैज्ञानिक थे, बेकलैंड, लियो बेकलैंड के द्वारा ये बनाया गया था 1907 से 1909 ईस्वी में, जो कि ये बहुत बार एग्जाम में आपका पूछा गया था, आप इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार है कि किस विटामिन को आर्गो कैल्सीफेरॉल के नाम से भी जानते हैं, आर्गो कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं। देखिए vitamin B, vitamin D two, ठीक है, डी टू, डी जो विटामिन डी होता है उसी का ये रूप होता है, जैसे बी कॉम्प्लेक्स होता है उसी तरह से डी का ये भाग है विटामिन डी टू। और ये क्या करता है, इसको हम लोग आर्गो कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं। क्लियर है। अब देखिए ये जो होता है अस्थियों और दांतों के विकास के लिए मजबूती, यानी कि विकास के लिए आवश्यक होता है डी टू, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा ये बनता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए सही सुमेलित किया गया है, ठीक है, यानी कि जो जिसके सामने लिखा गया वो राइट है। जैसे कि रेटिनॉल, रेटिनॉल अब इसके साथ में जीतोफेलीमिया लिखा गया, ठीक है, जीरो फे, यहाँ पर सॉरी जीरो फे, फेथेल्मिया होगा, जीरो फेथेल्मिया, ठीक है, वो एक बीमारी का नाम होता है जो कि रेटिनॉल या रेटिनॉल किसको कहते हैं, विटामिन ए को, यानी कि विटामिन ए की कमी से जो, जो जीरो फेथेल्मिया होता है वो सही मिलान किया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर साइनोकोबालामिन यानी कि विटामिन बी बारह को साइनोकोबालामिन कहते हैं, जिसकी कमी से रक्त अल्पता रोग होता है, ठीक है, यानी कि रक्त की कमी होती है तो साइनोकोबालामिन ये राइट है आपका। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि बी बारह जो है आपको पूछा जाता है कि किस विटामिन में आपका कोबाल्ट पाया जाता है, तो देखिए बी बारह में आपका कोबाल्ट होता है, कोबाला, कोबाला का मतलब कोबाल्ट आपका इसमें उपस्थित होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि साइनोकोबालामिन जो विटामिन बी बारह का नाम है उसमें आपको कोबाल्ट मिलता है। अब देखिए तीसरा कह रहा है कि आर्गो कैल्सीफेरॉल के जो होता है रिकेट्स, तो हम लोगों ने ऊपर में देखा कि जो पहला उसमें इसके ऊपर जो क्वेश्चन था कि डी टू, ठीक है, डी टू यानी कि इसको आर्गो कैल्सीफेरॉल कहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कि विटामिन डी की कमी से जो आपका रिकेट्स नामक बीमारी होती है, ठीक है। अब देखिए अगला है कि टेकोफेरॉल, विटामिन ई को हम लोग, विटामिन ई का जो नाम है टेकोफेरॉल, और इससे जो जनन क्षमता प्रभावित होती है। यहाँ से आपको चार क्वेश्चन मिल गई, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर है। अब देखिए अगला प्रश्न है हमारा 246 की इंसुलिन क्या होता है। तो इंसुलिन देखिए एक प्रकार का प्रोटीन होता है। अगर दूसरे शब्दों में बात करें तो देखिए इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन होता है जो कि रक्त में जो शर्करा का जो स्तर होता है उसको नियंत्रण करके रखता है, ठीक है, बढ़ने घटने से यानी कि नियंत्रित करके रखता है। और ये एक पॉली पॉलीपेप्टाइड हार्मोन होता है जिसके कारण हम कह सकते हैं कि यह एक प्रोटीन होता है। तो आपको ध्यान में रखना होगा अगर ऑप्शन में आपको हार्मोन मिले तो हार्मोन पे टिक करना होगा, अगर आपको प्रोटीन मिले तो प्रोटीन पे टिक करना होगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियो देखना है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। आप वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि साइंस की और भी मैंने वीडियो बनाई हुई है तो आप उनको ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और देखिए अगला प्रश्न भी हमारा सही सुमेलन करना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं बहुत अच्छे प्रश्न होते हैं। देखिए क्या किया गया, स्पार्टम किसको कहते हैं, तो कृत्रिम मधुरक। कृत्रिम मधुरक कहने का मतलब जो शुगर फ्री आप देखते हैं ना, यानी कि जो इंसुलिन के जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनको हम लोग कृत्रिम मधुरक देते हैं, उनको मीठा भी लगे और उनका डायबिटीज़ कंट्रोल में रहे, तो उनको हम लोग मधुरक कहते हैं।
तो स्पार्टम उसी टाइप का होता है जिसको हम लोग मानव के द्वारा निर्मित जो होता है वो मधुरक होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रियॉन क्या होता है, तो फ्रियॉन आपका प्रशीतक, ठंडा करने की जो चीज़ें होती हैं उनको हम लोग फ्रियॉन के नाम से जानते हैं, तो ये सही मिलान किया गया। अब देखिए नियोप्रीन क्या होता है, तो नियोप्रीन आपका जो होता है वो संश्लेषित रबड़ होता है, यानी कि मानव के द्वारा कृत्रिम तरीके से बनाया गया जो संश्लेषित रबड़ होता है उसको हम लोग नियोप्रीन कहते हैं। अब यहाँ से आपको ये भी जानना होगा कि आइसोप्रीन क्या होता है, ये आपके एग्जाम में बहुत ही बार ज़्यादा आया हुआ है, तो आपको ध्यान रखना होगा। आइसोप्रीन जो होता है वो प्राकृतिक रबड़ होता है। प्राकृतिक रबड़ कहने का मतलब कि नेचुरल जो रबड़ है उसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना होगा। देखिए अगला प्रश्न 248 इस प्रकार है कि कौन सा हार्मोन जो है रक्त ग्रंथियों से दूध का स्रावण होने में भूमिका निभाता है। दूध का जो स्रावण होता है वो उसमें भूमिका निभाता है, तो ऑक्सीटॉक्सिन जो होता है आपका ऑक्सीटोसिन, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और देखिए हमारा अगला प्रश्न इस प्रकार है कि वनस्पति तेल से, ठीक है, वनस्पति तेल से घी, वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाले गैस कौन सी है। तो देखिए इसको बनाने में जो प्रयुक्त होता है उसको हम लोग हाइड्रोजन कहते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन। तो अब देखिए इसके बारे में जानते हैं कि देखिए वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने की जो प्रक्रिया होगी उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो देखिए उस प्रक्रिया को हम लोग हाइड्रोजनीकरण कहते हैं, और इसमें जो गैस प्रयुक्त होता है उसको हाइड्रोजन कहते हैं। और इसमें जो उत्प्रेरक लगता है, यानी कि जो हाइड्रोजन तेल से हाइड्रोजन घी बनाने के बीच में जो अलग से डाला जाता है उसमें कौन सी धातु होती है, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है। तो उसमें देखिए निकेल धातु होता है, ठीक है, निकेल आपको ध्यान रखना है कि निकेल धातु उत्प्रेरक यानी कि कैटलिस्ट के तौर पर प्रयोग किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा ये बनता है कि घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त होने वाला एलपीजी में मुख्य प्रयोग क्या किया जाता है। देखिए घर में जो एलपीजी का सिलेंडर होता है उसमें मुख्य रूप से कौन सी गैस भरी जाती है, तो देखिए उसमें ब्यूटेन रहता है, ठीक है। वैसे तो इसमें बहुत सारी गैसें होती हैं, दो तीन गैसें होती हैं जिसका नाम मैं बताता हूँ कि देखिए पहला तो ब्यूटेन हो गया, सबसे अधिक मात्रा में जो मुख्य भूमिका निभाती है। उसके बाद देखिए आइसोब्यूटेन होता है, और उसके बाद कुछ मात्रा जो होती है वो प्रोपेन की भी इसमें होती है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा, अगर ऑप्शन में आपको इस तरह से सीरीज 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 करके दी हुई हो तो ब्यूटेन को पहले टिक करना है, उसके बाद आइसोब्यूटेन और उसके बाद प्रोपेन को टिक करना है। और अगर आपके पास सिर्फ एक एक सिंगल करके दिया हो तो आपको ब्यूटेन पे टिक करना है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि साबुन, जो साबुन होता है वो ग्रीस को किस प्रक्रिया के द्वारा हटा देता है। ग्रीस के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है। तो ग्रीस को किस प्रक्रिया द्वारा हटा देता है, तो ये पाइसीकरण प्रक्रिया होता है एक, उसके द्वारा ये हटा देता है, ठीक है। ये आपको नाम याद रखना कि पाइसीकरण। और देखिए अगला प्रश्न है कि सही सुमेलित, सही सुमेलन किया गया है जो कि बहुत अच्छा है। सही सुमेलन वाला क्वेश्चन में एक क्वेश्चन में हमको बहुत सारी क्वेश्चन मिल जाती है, तो हमने ऊपर में भी दो क्वेश्चन देख लिया और देखिए यहाँ पर भी मैंने एक लिखा है। त्वचा कैंसर, त्वचा कैंसर किसके कारण होता है। देखिए आपको यहाँ पर होता है कि पराबैंगनी जो प्रकाश आती है अल्ट्रावायलेट रे, उसके कारण जो होता है कि आपका त्वचा कैंसर होता है, ठीक है। अब देखिए ओजोन छिद्र जो होता है कि किसके कारण होता है, तो ये क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन होता है सी एफ सी, इसके कारण जो होता है कि आपका ओजोन में छिद्र होता जा रहा है। तो ये बहुत अच्छा प्रश्न आपको ध्यान में रखना होगा। अगला प्रश्न की देखते हैं।
देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा ये बनता है कि मानव शरीर में विटामिन ए का जो भंडारण होता है वो कहाँ पर होता है, यानी कि मानव मानव शरीर में जो ए विटामिन ए है वो कहाँ पर संचित रहता है, तो यकृत में संचित रहता है। और यकृत से हमको ये चीज़ हमेशा ध्यान आनी चाहिए कि यकृत जो होता है हमारे मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, ठीक है। और इसकी वजन कितना होता है, तो ये इसका जो वजन होता है डेढ़ से दो के जी के करीब होता है इसका वजन, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना होगा, ये मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। अब देखिए अगला प्रश्न ये है कि रक्त कैंसर, जिसको ल्यूकेमिया के नाम से भी जानते हैं, देखिए यहाँ से एक और प्रश्न बन गया कि ल्यूकेमिया को आमतौर पर किस, यानी कि रक्त कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए रक्त कैंसर को ही हम लोग ल्यूकेमिया कहते हैं। कि अब यहाँ पर देखते हैं कि रोकथाम के लिए प्रयोग की जाने वाले रेडियो समस्थानिक यानी कि रेडियो आइसोटॉप्स का नाम क्या है, तो देखिए फास्फोरस थर्टी टू जो होता है, यानी कि फास्फोरस थर्टी टू का प्रयोग जो होता है हम लोग ल्यूकेमिया के रोकथाम के लिए किया जाता है। तो ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। अब देखिए अगला प्रश्न, और जो कि हमारा आज का लास्ट प्रश्न होगा कि गॉड पार्टिकल क्या होता है, ठीक है। गॉड पार्टिकल क्या होता है, तो देखिए गॉड पार्टिकल जो होता है आपका हिंस बोसान कण होता है। अब हिंस बोसान कण क्या होता है ये आपको जानना होगा, ठीक है। हिंस बोसान कण जो है कि एक हिंस, जो पीटर हिंस थे वो एक वैज्ञानिक थे और उन्होंने उनके नाम पर ये हिंस बोसान कण को रखा गया था, ठीक है। और यहाँ से बात करते हैं कि इसको यानी कि गॉड पार्टिकल्स को आज आधुनिक भौतिकी विज्ञान में एक मूलभूत कण के तौर पे आजकल माना जा रहा है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की पंद्रह बेहद ही महत्वपूर्ण साइंस के कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। तो I hope कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियोस बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसके बारे में कुछ कहना चाहें या फिर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करें कि कोई भी गलती ना हो। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि वो भी हमारे चैनल के साथ जुड़े और इस प्रकार के क्वेश्चन का लाभ उठा पाए। तो मिलते हैं हम इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।